Hello and welcome back to our YouTube channel bank employees news. Friends, आज के इस वीडियो में हम आपके साथ all India bank employees association का लेटेस्ट सर्कुलर शेयर करने जा रहे हैं। ये सर्कुलर 25 चार 2020 का है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते ही हो कि मीडिया में और न्यूज़पेपर्स में भी काफ़ी रिपोर्ट्स आ रही हैं जिसमें कि ये बात कही गई है कि बैंक्स अगले छः मंथ्स तक हड़ताल नहीं कर सकते हैं। उसी के रिगार्डिंग AIBE ने ये सर्कुलर इशू किया है और इस सर्कुलर में लिखा गया है कि सोशल मीडिया पे काफ़ी न्यूज़ सर्कुलेट हो रही है और काफ़ी क्वेरीज भी रेज की जा रही हैं कि गवर्नमेंट ने Banking को पब्लिक यूटिलिटी सर्विस डिक्लेयर कर दिया है कोरोना लॉकडाउन के कारण, और इसके कारण कोई भी Bank यूनियंस या Bank के जो मेंबर्स हैं वो स्ट्राइक पर नहीं जा सकते हैं। लेकिन हम आपको ये क्लैरिफाई करना चाहते हैं कि ये नोटिफिकेशन हमेशा ही गवर्नमेंट के द्वारा इशू की जाती है और इसका कोरोना लॉकडाउन से कोई भी लेना देना नहीं है। हर छः मंथ बाद गवर्नमेंट इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के अंडर इस नोटिफिकेशन को इशू करता है। लास्ट नोटिफिकेशन 21/10/2019 से लेके 20/4/2020 तक के लिए इशू की गई थी। इसी कारण अब अगले छः मंथ के लिए 21/4/2020 से 20/10/2020 तक के लिए नेक्स्ट नोटिफिकेशन भी इशू कर दी गई है। पब्लिक यूटिलिटी का मतलब है वो सारी इंडस्ट्री या वो सारी सर्विसेज जो कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के अंडर गवर्नमेंट के फर्स्ट शेड्यूल में आती हैं, और कोई भी स्ट्राइक करने से पहले ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन देना पड़ता है जो कि पब्लिक के इंटरेस्ट में होता है। और ये हमेशा से ही एक्सटेंड किया जा रहा है टाइम टू टाइम, हर सिक्स मंथ के बाद इसको एक्सटेंड कर दिया जाता है। और Banking भी इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के फर्स्ट शेड्यूल में लिस्टेड है। इसके साथ साथ transport, coal, cement industry, defence establishments, ये सभी भी इस एक्ट के अंडर आते हैं। तो इसीलिए ये गलत मैसेज जा रहा है कि कोई भी Bank या Bank यूनियन स्ट्राइक नहीं कर सकती हैं, ऐसा कोई भी बैन या प्रोहिबिशन नहीं लगी है। सिर्फ Banking को पब्लिक यूटिलिटी सर्विस डिक्लेयर किया गया है जो कि हर छः महीने बाद किया जाता है। सिर्फ यही है कि स्ट्राइक पे जाने से पहले चौदह दिन का नोटिस देना पड़ता है ताकि सर्विस में कोई सडन डिसरप्शन ना आए। और पिछली भी जितनी स्ट्राइक्स हुई हैं उनमें भी चौदह दिन का नोटिस दिया गया था और वो भी पब्लिक यूटिलिटी सर्विस के दौरान ही हुई हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching this video.